नमश्कार चरहट के इंदिमाब सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हैं दोस्तो सपनों में आपने कभी अपने आपको संबंद बनाते हुए देखा है यह महिला हो या पुरुष दोनों ही के उपर निर्भर करता है कि आपने शपनों में कभी अपने आपको किसी की साथ संबंद बनाते हुए देखा है तो इसका आखिर भविश्यम होने वाले क्या मतलब होती है आयम आपको बताते हैं विस्तार से उससे पहले यदि आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरू कर दे दोस्तों इतार शेयर कर दे यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर पैल आइकन जरू दबादे ताकि आपके पास इसी प्रिकार की जोती सोरा थैत्मिक वीडियोस आती रहें। दोस्तो अगर आपके सपने में कोई घुपसूरत और अवरत या लड़की या परियां या नगनवस्ता में कोई इस्तरी आपको सपनों में नजर आती है तो साफधान हो जाएं। क्योंकि सपनों में इस्तरी का आना आपके लिए बहुत कुछ इजारा करता है वहीं सपनों में कई बार हम इस्तरी को अजीब गरीब रूप में और नगनवस्ता में भी देखते हैं। प्रक्रअ मतलब होकुँ है आई जाने सपनों मनेटरी देखने का आखिर क्या मतलब होती है। को अच्छी सपन और सपने की कुछ मतलब होने वाले संकेत होती है। इनी में से आज हम आपको कुछ सपने लेके आएं जो आपको सपनों में इस तरी का दिखना के उपर को सपने हैं पहला है सपनों में सुन्दल लड़की या परियों को दिखना व्यक्ति को धन संबंदी सुख सुविदा लापकी और संकेत करता है सपनों में परी का आना, कहीं से सुप समाचारिय, सुख और धन की प्राप्ती की यूग बताता है वहीं जो पुरुस सपनों में बार बार इस्ती को नगनवस्ता में देखता है तो ये उसके जीवन में हो रही गति विदियो को दर्शाता है जो कि उसके जीवन में कामवासना की इच्छा को दर्शाता है जो पुरुस इस्त्री को अपनी सपनों में चुम्मल लेते हुए उसके साथ प्रेम करते हुए फिर वासना करते हुए देखता है अगला है अगर किसी पूरुष को अपने शपनों में धन और आप भुशण से सजी धजी इस तरी दिखाई देती हैं तो इस वेक्ति के रुखे हुए कारव पूरे होने की संबाब न होती है आप हुषणों से सजी धजी इस तरी आपके भाग्य मजबूत होने का संकेत है अगला है वहीं अगर आपके सपनों में कोई औरत रोते हुए दिखाई देती है तो आपके उपर परेशानी और बाधाय आने का संकेत होती है निकट भाविष्य में इसे मस्सें आपको जहली पड़ सकती है यहां तक कि यह संकेत किसी के मिर्थी होने का भी होता है वहीं अगला सपन है सपन सास्तर के अनुसार ऐसे कहा कि है कि जब कोई इस तरी सफेद वस्तर में दिखाई दे तो बहुती अशुप संकेत समझना चाहिए यह संकेत इस बात की और इशारा करता है कि कहीं किसी व्यक्ति के मिर्थी होने वाली है और वहीं जब कोई मिर्थ व्यक्ति आपके सपनों में आकर कुछ आपको दे जाए तो यह भी किसी के मिर्ति होने के संकेत यह कि अधूरी इच्छा की और दर्शाता है जो कि पूरी नहीं हुई है तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आज की वीडियो को काफbane पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइख जरूर कर दे दोस्तों के साथ शेयर करते हैं यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर पहला आइकन जरूर दवादे धन्वाद